हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है।
हेलो दोस्तों, हमारे इस यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे CODISTAR DX SYRUP के बारे में, जो कि ड्राई कफ के लिए आता है। दोस्तों, CODISTAR DX के डोज क्या होते हैं, साइड इफेक्ट क्या होते हैं, प्राइस क्या होती है, किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, CODISTAR DX 60 एम एल का बॉटल किन के लिए आता है, सभी बातों पे चर्चा करेंगे इस वीडियो में। उसके लिए आप इस वीडियो को जरूर शुरू से अंत तक देखें, साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, CODISTAR DX कुछ इस तरह के प्लास्टिक बॉटल पैक में आता है। फिलहाल मेरे पास 60 एम एल का बॉटल है, जबकि आपको मार्केट में ये 100 एम एल के बॉटल पैक में भी उपलब्ध मिल जाता है। जिसकी प्राइस की बात करें तो सिर्फ अंठावन रुपये में ये ईजिली आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। कंपनी पे नज़र डालें तो दोस्तों, इसे बनाती है मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड कंपनी, जो कि काफ़ी अच्छी और फेमस कंपनी है। दोस्तों, CODISTAR DX के कंपोजिशन पे नज़र डालें तो इसमें dextromethorphan hydrochloride and chlorpheniramine maleate salt डाला गया है। यानी कि दोस्तों, ये मुख्यतः दो साल्टों को डालकर इस CODISTAR DX SYRUP को बनाया गया है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों, इसे हम किन तरह की खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, CODISTAR DX एक ड्राई कफ सिरप है। यानी कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके गले में कफ जमा हुआ है, आ, सीने में कफ जमा हुआ है और आपको आ, बार बार खांसी आती है, सूखी खांसी आती है, मुंह से बलगम वगैरह नहीं निकलता, तो उन कंडीशन में इस CODISTAR DX SYRUP का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, कई बार मौसम चेंज होने पर बच्चों में ये भी देखा जाता है कि उन्हें अचानक सूखी खांसी आने लगती है। एक एक दो दो मिनट तक बच्चा लगातार खांसता रह जाता है, खांसते खांसते उल्टी कर देता है। खांसी इतनी ज़्यादा आती है कि बच्चा रात में सो नहीं पाता। तो दोस्तों, उन कंडीशन में सूखी खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए CODISTAR DX SYRUP का काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखा गया है। दोस्तों, ये CODISTAR DX जो सिरप है, ये निमोनिया और अस्थमा के पेशेंट को नहीं चलता। ये उनको चलता है जिन्हें खांसी तो आती है लेकिन उनका सांस नहीं फूलता, उनकी सांसों में खरखराहट की आवाज़ नहीं आती और ना ही मुंह से काफ़ी ज़्यादा बलगम निकलता है। उन्हीं इन तरह के पेशेंट को इसे नहीं दिया जाता और ये सिर्फ सूखी खांसी के लिए एक बेस्ट सिरप है और मात्र एक दो खुराक में ही आपकी ये भयंकर से भयंकर खांसी की समस्या को ठीक कर देता है, यानी कि फर्स्ट डोज से ही आपको इसका रिजल्ट नजर आने लगता है। टेस्ट की बात करें तो दोस्तों टेस्ट भी काफ़ी अच्छा है, बच्चे इसे ईजिली पीना पसंद करते हैं। दोस्तों CODISTAR DX के ये थे तो ये थे यूजेस के बारे में। अब बात कर लेते हैं अगर हम इस सिरप को बच्चे या बड़े को देते हैं तो कौन सी सावधानी बरतनी पड़ती है। तो दोस्तों अगर आप कोई भी कफ सिरप पीते हैं तो ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल आपको बंद कर देना है, जैसे कि ठंडा पानी नहीं पीना है, आइसक्रीम नहीं खाना है, कोल्ड ड्रिंक नहीं पीना है, इनसे परहेज़ करें ताकि ये सिरप और भी अच्छा काम करे। अगर आप परहेज़ नहीं करते हैं तो ये सिरप काम नहीं करेगा और आपकी खांसी की समस्या और ज़्यादा बढ़ सकती है। साथ ही दोस्तों मैं ये भी बताना चाहूँगा, CODISTAR DX खांसी की समस्या को ठीक करने के साथ साथ अगर आपके गले में खराश रहता है और छींकें आती हैं, नाक से पानी आता है, यानी कि सर्दी जुकाम की शिकायत रहती है, उसमें हल्की फुल्की खांसी भी आती है, तो उन कंडीशन में भी आप इस CODISTAR DX SYRUP का इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में और किन बच्चों को हम दे सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो डोज है इसे हम जो है पाँच महीने से ऊपर और सात, आठ या दस साल तक के बच्चों में इस सिरप का हम इस्तेमाल करा सकते हैं। दोस्तों इसके डोज की बात करें तो अगर पाँच महीने से ऊपर का बच्चा है और तीन ढाई तीन साल के करीब का है तो उसे हम ढाई एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। यहीं बच्चा तीन साल से ऊपर और दस सात आठ साल या दस साल के करीब है तो उसे हम फाइव एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसका कुछ खास साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन इसके पीने से बच्चों को नींद ज़्यादा लग सकती है, सुस्ती आ सकता है। बस दोस्तों इसी तरह के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं जो कि सभी बच्चों को नहीं होता। तो ये था दोस्तों CODISTAR DX SYRUP के बारे में सब कुछ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।